नमस्कार दोस्तों, मैं Abhinay Gupta आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं Abhinay Gupta education classes पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं हिंदी व्याकरण का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक रस। तो दोस्तों रस के अंदर आज हम लोग हास्य रस को कंप्लीट करेंगे, इसकी क्या परिभाषा होती है, इसके कौन-कौन से उदाहरण हो सकते हैं, इसका स्थायी भाव, तो दोस्तों सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। तो दोस्तों हास्य रस जो है वो आपके यूपी बोर्ड, एमपी बोर्ड, इसके साथ-साथ आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहें। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है। दोस्तों स्थायी भाव आपसे बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसका स्थायी भाव होता है हास। किसका? हास्य रस। हास्य रस का स्थायी भाव आपका हास होता है, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी परिभाषा की। तो दोस्तों इसकी परिभाषा बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा साधारण है। सिर्फ एक बार अगर आपने इसे ध्यान से समझ लिया तो दोबारा इसे रटने की ज़रूरत कभी भी नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों चलिए इसकी परिभाषा पर हम लोग ध्यान देते हैं। इसकी परिभाषा दोस्तों आपके सामने है कि किसी विकृत अथवा असामान्य हाव भाव, चेष्टा, क्रियाकलाप, वार्तालाप, वस्तु, व्यक्ति अथवा स्थिति का ऐसा चित्रण जिससे हास्य उत्पन्न होता है, हास्य रस कहलाता है। तो दोस्तों जिससे हास्य उत्पन्न होता है, हास्य मतलब जिससे आपको हंसी उत्पन्न होती है, उसे ही हास्य रस कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कहने का तात्पर्य यह है कि किसी भी ऐसी असामान्य हाव भाव, ऐसी क्रियाकलाप को देखकर, ऐसे बोलचाल वार्तालाप को देखकर, ऐसी वस्तु को देखकर या फिर ऐसे व्यक्ति को देखकर जिससे भी आपके मन में हंसी उत्पन्न होती है, जिस चीज़ को भी देखकर आपके मन में हास्य उत्पन्न होता है, मतलब हंसी उत्पन्न होती है, उसी को हम लोग हास्य रस कहते हैं। तो दोस्तों इसमें याद रखने की ऐसी कोई भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक बार समझ लीजिए कि कोई भी ऐसी चीज़ है जिससे आपके मन में आपने जिसे देखा और आपके मन में हंसी उत्पन्न हुई, मतलब कि हास्य उत्पन्न हुआ, उसे ही आपका हास्य रस कहते हैं। ये तो हो गए दोस्तों परिभाषा। अब बात करते हैं इसके उदाहरणों की। तो सबसे पहला उदाहरण आपका है, जो कि सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट उदाहरण है, न उदाहरण नंबर वन है आपका, हाथी जैसा देह, गेंडे जैसी चाल, तरबूजे सी खोपड़ी, खरबूजे सी गाल। तो दोस्तों अगर इसको हम लोग अर्थ निकाल कर समझें तो इससे आपको जरूर ही हंसी उत्पन्न होगी। तो इसका अर्थ क्या होता है, हाथी जैसा देह, मतलब कि हाथी के जैसा शरीर, मोटा तगड़ा, खूब लंबा चौड़ा, ठीक है। हाथी जैसा देह, गेंडे जैसी चाल, मतलब कि गेंडे की तरह चाल चलने वाला, तरबूजे सी खोपड़ी, तरबूजे के समान जिसकी खोपड़ी हो, और खरबूजे सी गाल, मतलब कि खरबूजे के समान जिसके गाल हो, उसे देखकर किसको हंसी नहीं आएगी। तो दोस्तों यही मतलब है कि जिस चीज़ को देखकर आपको हंसी उत्पन्न हो उसे ही आपका हास्य रस कहते हैं। और इस या इस उदाहरण से आपको हंसी उत्पन्न है तो यहाँ पर कौन सा आपका रस हो जाएगा, हास्य रस हो जाएगा, ठीक है। अगला उदाहरण दोस्तों आपका है, बुरे समय को देखकर गंजे तू क्यों घबराए, सॉरी बुरे समय को देखकर गंजे तू क्यों रोए, किसी भी हालत में तेरा बाल ना बांका होए। तो दोस्तों यहाँ पर अगर इसे समझने की कोशिश की जाए तो यहाँ पर आपको पक्का हंड्रेड परसेंट हंसी जरूर आएगी। तो दोस्तों इस उदाहरण का मतलब यह है कि बुरे समय को देखकर, कि जब भी बुरा समय आए उसे देखकर गंजे तू क्यों रोए। एक गंजा है उससे कह रहा है कि बुरे समय को देखकर गंजे तू क्यों रोए, किसी भी हालत में तेरा बाल ना बांका होए। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए, जब वो गंजा है तो उसका बाल कहाँ से बांका होगा। तो कहने का मतलब ये है यहाँ पर कि जब वो गंजा है तो उसका बाल कहाँ से बांका होगा, अर्थात यहाँ पर हंसी उत्पन्न हुई है तो यहाँ पर कौन सा रस हो जाएगा आपका, हास्य रस हो जाएगा। अगला उदाहरण दोस्तों आपका है, नाना वाहन नाना वैसा बिहसे शिव समाज निज देखा। तो दोस्तों यहाँ पर उदाहरण यह है कि नाना वाहन नाना वैसा बिहसे शिव समाज निज देखा। तो दोस्तों इसका अर्थ है कि नाना वाहन मतलब कि नानक प्रकार के वाहन और नानक प्रकार की वेशभूषा, ठीक है, बिहसे शिव समाज समाज निज देखा, कि समाज इन सबको देखकर हंस रहा है। अलग अलग प्रकार के वेशभूषा और अलग अलग प्रकार के वाहनों को देखकर बिहसे शिव समाज निज देखा, सभी लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर, हंस रहे हैं। तो दोस्तों इसका अर्थ ये हुआ कि यहाँ पर कौन सा आपका रस हो जाएगा, हास्य रस हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको थोड़ा भी लाभ प्राप्त हुआ है, थोड़ा भी ज्ञान अर्जित हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही साथ शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।